हेलो हाय नमस्ते welcome back to my channel again. और आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल psycho sutra पर। आज हम पढ़ने जा रहे हैं Humanistic Perspective. ये एक ब्रांच ऑफ psychology हम कह सकते हैं, Humanistic Psychology, जिसमें मेजरली हम दो लोगों की बात करते हैं, ठीक है, Carl Rogers and Abraham Maslow, ठीक है। सो आज हम मैस्लो और रॉजर्स पढ़ेंगे। उससे पहले पढ़ेंगे कि ह्यूमनिस्टिक जो ह्यूम-, जो Humanistic Psychology है, है ना, तो इसका पर्सपेक्टिव के बारे में देखेंगे कि इसमें क्या, किस बारे में बात की जा रही है। उसके बाद हम थ्योरी एंड इवोल्यूशन पे आएंगे, राइट। और इस पर personality पे क्या इफेक्ट पड़ता है, ठीक है, ये personality को, ये जो थ्योरी एंड पर्सपेक्टिव है वो कैसे दर्शाता है वो देखेंगे, ठीक है। So without any further delay start कर दीजिए। और जिन्होंने अभी तक ला-, वीडियो लाइक नहीं किया है और चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है वो प्लीज़ कर दें। Humanistic Perspective ये फोकस करता है on the individuals unique qualities and potential of the individual. It emphasizes potential growth, ठीक है, मतलब सीधी सी बात है, ये पर्सनल ग्रोथ की बात कर रहा है, ये सेल्फ एक्चुअलाइजेशन की बात करता है और ये सब्जेक्टिव एक्सपीरियंस की बात करता है। और सारे जो पर्सपेक्टिव है psychology में, कोई अनकॉन्शियस की बात कर रहा है, कोई सेक्सुअल डिज़ायर्स की बात करता है, कोई साइकोपैथोलॉजीज की बात करता है, मतलब only, uh, talking for mental disorders. लेकिन जो Humanistic Perspective है ये पर्सन की गुड क्वालिटीज़, यूनिक क्वालिटीज़ और एक पर्सन के अंदर, एक इंडिविजुअल के अंदर कितना, कितना पोटेंशियल है उसकी बात करता है, ठीक है। It's more of और sort of positive psychology, right. So इसमें जनरली हम पोटेंशियल ग्रोथ की बात करते हैं, सेल्फ रेगुलेशन की बातें होंगी इसमें और सब्जेक्टिव एक्सपीरियंस से बात होंगी, ठीक है। अब एक एक करके सबको डिस्कस करते हैं। सेल्फ एक्चुअलाइजेशन क्या है? हमारे अंदर एक इनेट डिज़ायर होता है, होता है, ठीक है, और हम चाहते हैं उस डिज़ायर से, जो कि हमारा इनेट होता है, इनेट डिज़ायर से हम चाहते हैं, ठीक है, कि हम अपना फुलेस्ट पोटेंशियल, हम में जितनी क्षमता है, ठीक है, हम अपना सबसे ज़्यादा क्षमता गेन कर पाए, उसमें काम कर पाए, मतलब to reach their full potential and become the best version of them, themselves. हम अपने आप को हंड्रेड परसेंट से और हंड्रेड परसेंट बेटर करते जाए, अपना फुलेस्ट पोटेंशियल गेन करें और सबसे बेहतर अपना खुद का सबसे बेस्ट वर्जन बने, है ना। तो सेल्फ एक्चुअलाइजेशन यही है that it believes और it states that the individual have an innate desire, innate drive or desire to reach the, their potential and become the best version of themselves, ठीक है। ये होलिस्टिक पर्सपेक्टिव को दिखाता है, मतलब इस इंडिविजुअल को ऐसे अलग-अलग टुकड़ों में मत देखो कि ये इसमें ये अच्छा है, इसमें ये बुरा है, इसमें ये बहुत अच्छा है, इसमें ये बहुत बुरा है।
इंडिविजुअल को एज अ होल देखो, ठीक है, एज अ होल उसके थॉट्स भी देख रहे हो, साथ में उसके फीलिंग्स भी देखो, बिहेवियर एंड पर्सनल एक्सपीरियंसेस, ठीक है। तो ये चार चीज़ें मेनली होती हैं, ठीक है, thoughts, feelings, behaviour, personal experience, thoughts, feelings, behaviour and personal perspective, ठीक है। तो पर्सनल एक्सपीरियंस, बिहेवियर, फीलिंग और थॉट, इन सबको जब हम एज अ होल देखेंगे इंडिविजुअल को, ठीक है, तब हमको पता चलेगा इंडिविजुअल के बारे में, जब हम उसको पूरा एक साथ में देखेंगे, ना कि उसको टुकड़ों में बांट के, ठीक है। तो यही एक, यही इसका एक होलिस्टिक मैनर है और इसी को हम बोलते हैं होलिस्टिक Perspective, ठीक है। It views the individuals as a whole beings, taking into account their thoughts, feeling, behaviour and personal experiences. Third है emphasis on the subjective experience. अब सबके अलग अलग एक्सपीरियंस होते हैं, ठीक है, किसी को हम किसी के बेसिस पे जज नहीं कर सकते हैं, ठीक है। तो सबके अपने देखने के नज़रिए होते हैं, परसेप्शंस होते हैं, सबके अलग अलग मीनिंग्स होते हैं। कोई पर्सन किसी एक चीज़ को सुन के या देख के कुछ और बोल सकता है, कोई और अपना रीज़न दे सकता है, कोई कुछ और उसके बारे में बोल सकता है, ठीक है। So it's totally personal, which means it is subjective. तो सब्जेक्टिव एक्सपीरियंस की ये बात क्यों बोल रहा है, इस पर क्यों एम्फेसाइज कर रहा है, क्योंकि ये बात करता है हमारे परसेप्शंस अलग हो सकते हैं, हमारे पर्सनल मीनिंग्स अलग हो सकते हैं, अलग अलग हमारे emotions, and as the important factor in understanding the human behaviour. Human behaviour, कौन कैसा नज़रिया रख रहा है, कैसा क्या मीनिंग निकाल रहा है और उसके इमोशंस क्या हैं, ठीक है। अब है fourth, client centred therapy. Carl Rogers जो हैं, जो मैंने दो नाम बोले, ठीक है, तो जो Carl Rogers है उन्होंने एक क्लाइंट सेंटर्ड थेरेपी दी थी। इसमें उन्होंने बेसिकली तीन चीज़ों के बारे में बात किया, यूपीआर, जेन्युइननेस एंड एम्पैथी, ठीक है। एम्पैथी की बात करें तो देखिए, एक होती है सिंपैथी, एक होती है एम्पैथी। सिंपैथी का मतलब होता है कि अगर कोई दुख में है, वो रो रहा है, तो हम भी उसके साथ रोएँगे, उसको संतावना देंगे ओनली, सिर्फ, ठीक है। लेकिन यहाँ पे बात हो रही है एम्पैथी की। एम्पैथी क्या होता है कि हम खुद को उसकी जगह रख के देखें जो मुश्किल में है, कि अगर मैं होता उस जगह या मैं होती उस जगह जो उसके साथ हो रहा है तो मैं कौन सा एक्शन करती, मुझे क्या चाहिए होता, और वैसे ही आप एक्शन कीजिए और बिहेवियर कीजिए उसके साथ, ठीक है। ये होता है एम्पैथी की बात की, ठीक है। अनकंडीशनल पॉजिटिव रिगार्ड, जो कि यूपीआर मैंने बोला, ठीक है, इसका मतलब है कि जो जैसा है उसको वैसा ही एक्सेप्ट करो और अच्छी अच्छी बातें बोलो, नो मैटर वो क्या करके आया है या वो कैसा महसूस कर रहा है या उससे कुछ गलती हुई है, नो, जो वो जैसा भी है जैसे भी है उसको सेल्फ एक्सेप्टेंस उसके अंदर लाओ, आप एक्सपेक्ट करो, एक्सेप्ट करो और अनकंडीशनल पॉजिटिव रिगार्ड दिखाओ उसके प्रति। थर्ड है जेन्युइननेस, या हम कह सकते हैं कॉन्ग्रुएंस, कि आप एक कॉन्ग्रुएंसी और जेन्युइननेस दिखाइए। कैसे उसको हम ये कह सकते हैं, इसमें हमारी बात हो रही है, एक होता है आइडियल सेल्फ, एक होता है रियल सेल्फ। आइडियल जैसे हम खुद को चाहते हैं कि मुझे तो आईएएस बनना है, मैं तो बनूँगी। रियल सेल्फ क्या कहता है कि यार मैं तो उतनी पढ़ती ही नहीं हूँ, तो मैंने इतना अनरियलिस्टिक गोल क्यों बना रखा है। तो हम जैसे हैं वो अलग है और हम जैसा चाहते हैं वो बहुत अलग है। तो दोनों में बैलेंस है ही नहीं, दोनों में इम्बैलेंस है, ठीक है। तो उससे इनकॉन्ग्रुएंसी बनती है, जिससे इनकन्सिस्टेंसी फॉर्म होती है, मतलब अनकंफर्टेबल, और जिससे इनकॉन्ग्रुएंसी बनती है और फिर अदर प्रॉब्लम्स होते हैं। तो लाइफ में कॉन्ग्रुएंसी होनी बहुत ज़रूरी है। जैसा हम सोच रहे हैं वैसा ही करें और जो हम कर रहे हैं वैसा ही सोचें, ठीक है, realistic thinking. Okay, focus on personal growth. देखिए, जब हम पर्सनल ग्रोथ की बात करते हैं तो उससे पहले हमको खुद को जानने की ज़रूरत है, ठीक है। सेल्फ डिस्कवरी हम करेंगे। सेल्फ डिस्कवरी जब हम करेंगे तो हमें पता चलेगा कि अच्छा हमें कौन सा डिसीजन, कौन से चॉइसेस हमको लेनी चाहिए, हमको अपने प्रति रिस्पॉन्सिबिलिटी निभानी है और चॉइस और एक्शंस लेने हैं जो कि हमारा फुल पोटेंशियल तक पहुंचने का काम करेगा। और फुल पोटेंशियल हमने कहाँ बात की थी? सेल्फ एक्चुअलाइजेशन में। सिक्स्थ है importance of free will. Importance of free will की बात करें तो फ्री विल भी वही सेम चीज़ है कि हम, हमारे पास इतना फ्रीडम है कि हम खुद के डिसीजंस कॉन्शियसली खुद ले सकें, ठीक है, और एक्सटर्नल फैक्टर पे वो डिपेंडेंट ना हो कि कोई बाहर वाला चीज़ हो रही है या कोई बोल रहा है तो हम अपने लाइफ के डिसीजंस ले रहे हैं या कुछ भी कर रहे हैं, ठीक है। आपके पास खुद की फ्रीडम है, फ्री विल है आपके पास, आपको अपनी लाइफ का डिसीजन जैसे लेना है, जो लेना है आप लेंगे, ठीक है। तो इन चीज़ के बारे में बात की है, ठीक है। तो हमने बेसिकली चार, चार पांच चीज़ें पढ़ी। पहला है self actualization. It is, it believes that the individual have an innate drive for reach their full potential to become best version of themselves. Holistic approach, the individual हो एज को होल देखे, ठीक है, होल बीइंग देखे। सब्जेक्टिव एक्सपीरियंस के सबसे सबके जो perception, personal meaning and emotions अलग अलग होते हैं। क्लाइंट सेंटर्ड में अगर हम देखें तो इसमें तीन चीज़ें थी, empathy, U P R and genuineness. Focus on personal growth, self discovery, खुद के रिस्पॉन्सिबिलिटी, चॉइसेस, एक्शंस ले, और इम्पोर्टेंस ऑफ फ्री विल कि हम खुद के लाइफ के डिसीजन खुद ले सकें। तो अब जब हम उन दो जनों के बारे में बात कर रहे थे, ठीक है, दो पर्सन के बारे में बात करते हैं, Carl Rogers हैं इसमें मेन और अब्राहम मैस्लो है, तो उनका थोड़ा थोड़ा पहले हिस्ट्री देख लेते हैं, फिर उनके जो theories दी हैं वो पढ़ लेंगे, फिर इवेल्युएशन पढ़ लेंगे, ठीक है। तो ये बॉर्न हुए थे इलिनॉइस में और इनका डेथ है 1987 कैलिफोर्निया में। अर्ली लाइफ की बात करें तो बहुत ही एमिनेंट थिंकर थे। इन्होंने बहुत सारी साइकोथेरेपीज दी है, mainly client centre therapy. Okay, University of Wisconsin से ये पढ़े थे। इन्होंने क्लिनिकल psychology में डिग्री लिया है कोलंबिया यूनिवर्सिटी से, ये डॉक्टर रह चुके हैं, राइट। इन्होंने काफ़ी अलग टाइप की नॉन डायरेक्टिव थेरेपीज़ दी है, जिसको हम क्लाइंट सेंटर्ड थेरेपी भी बोलते हैं, जिनके मैंने तीन चार तीन चीज़ों के बारे में बताया, जेन्युइननेस और एम्पैथी और यूपीआर, राइट। ये एपीए के प्रेसिडेंट के लिए इलेक्टेड भी रह रह चुके हैं।
अब इनकी कुछ इंपॉर्टेंट theories के बारे में बात कर लेते हैं, ठीक है। सेल्फ एक्चुअलाइजेशन की तो हमने बताया कि we have the innate drive for achieving our full potential, ठीक है। All people possessed an inherited need to grow and achieve their potential. This need to this need to be achieve self actualization he believe was one of the primary motive driving behaviour. हम कोई भी अपनी चीज़ क्यों कर रहे हैं, हम कोई भी पर्सन अपना बिहेवियर क्यों कर रहा है, क्योंकि कहीं ना कहीं वो उस चरम सीमा तक पहुंचना चाहता है खुद की क्षमता पे, जहाँ पे वो अपना फुलेस्ट पोटेंशियल मीट कर सके। दूसरा है डेवलपमेंट ऑफ सेल्फ। एक पर्सन का सेल्फ कॉन्सेप्ट कैसे बनता है, जैसे उसके लाइफ एक्सपीरियंसेस रहे होंगे, अच्छे रहे होंगे तो अच्छा सेल्फ कॉन्सेप्ट बनेगा, बुरा रहेगा मतलब बुरे चाइल्डहुड एक्सपीरियंसेस रहेंगे तो बुरा बनेगा, ठीक है। Roger suggested that self concept begins to develop during the childhood and is heavily heavily influenced by the parenting. Parents who offer their children unconditional positive regard are more likely to foster a healthy self-concept. Children who feel that they have to earn their parents and love, ठीक है, उनके पास उन बच्चों का लो सेल्फ एस्टीम होता है और फीलिंग ऑफ अनवर्दीनेस होती है। फिर है अनकंडीशनल पॉजिटिव रिगार्ड दैट जो मैंने बताया था दैट थेरेपिस्ट जो होता है वो एक्सेप्ट करता है जैसा भी वो है, और बोथ पॉजिटिव और नेगेटिव फीलिंग्स है विदाउट जजमेंट वो अपने क्लाइंट को प्रोवाइड करता है फीलिंग, ठीक है। फिर है कॉन्ग्रुएंस की मैंने बात बताई थी, ठीक है, कि सेल्फ इमेज जो हम सोच रहे हैं आइडियल सेल्फ और रियल सेल्फ में वो कॉन्ग्रुएंसी होनी चाहिए। Empathy that understanding other person experience by imagining oneself in that situation, right. So ये चीज़ें हमने कुछ पढ़ी, ये पांच चीज़ें हमने पढ़ी। पहला है self actualization, development of self, UPR, empathy, congruence, right. अब एक और थ्योरी कह सकते हैं या एक और टर्म दिया था Carl Rogers ने, जो कि था द फुली फंक्शनिंग पर्सन। एक फुल्ली फंक्शनिंग पर्सन कैसा होता है देखते हैं। पूरा कॉन्ग्रुएंट होगा, ठीक है। कॉन्ग्रुएंट मतलब जैसा वो सोचता होगा खुद को, जैसा वो होगा रियल सेल्फ, वैसा ही वो आइडियल सेल्फ रखता होगा, ठीक है। अनरियलिस्टिक कोई भी गोल गोल नहीं बना रहा होगा, कोई विज़न नहीं रखता होगा, कोई भी अनरियलिस्टिक रियलिस्टिक थिंकिंग होगी उसकी। वो मोमेंट में जिएगा, living the moment. Unconditional positive regard बहुत ही ज़्यादा एक फुल्ली क्रिटिकल रोल प्ले करेगा। अगर उसके पेरेंट्स टीचर्स उसको यूपीआर प्रोवाइड करवाते हैं फॉर द डेली बेसिस, तो उसके अंदर उसका सेल्फ एस्टीम ज़्यादा होगा, ठीक है, उसका सेल्फ कॉन्सेप्ट अच्छा होगा, ओपननेस टू एक्सपीरियंस होगा उसके स, उसको उसके साथ एंड अदर्स के साथ भी एक पीस ऑफ हारमोनी एक्सपीरियंस होगी, ठीक है, and unconditional regard for the self भी होगा, राइट। तो जिसको नॉन जजमेंटल सपोर्ट मिले, जिस उसका सेल्फ एस्टीम बढ़ता है, अनकंडीशनल रिगार्ड मिले उसका भी सेल्फ एस्टीम बढ़ता है, इंसान खुल के जीता है, कॉन्ग्रुएंसी होती है उनकी लाइफ में। और ऐसे पर्सन को जो खुल के जिए, ओपन हो दिल का, ठीक है, खुले दिमाग का, खुले दिल का हो, खुश हो, और लाइफ में हर एस्पेक्ट में अच्छा कर रहा हो, पेरेंट्स से भी अच्छा सहयोग मिल रहा हो और अपने टीचर्स और दोस्तों से भी, ऐसे पर्सन को क्या बोलते हैं? द फुल्ली फंक्शनिंग पर्सन. ठीक है, तो हमने इन सब चीज़ों के बारे में बात की, इनका कंट्रीब्यूशन देख लेते हैं। सेल्फ एक्चुअलाइजेशन की बात की, इनेट ड्राइव होता है एक पर्सन का अंदर से कि उनको उनका फुल पोटेंशियल अचीव करना है। डेवलपमेंट ऑफ सेल्फ मैंने बताया, ठीक है, सेल्फ कॉन्सेप्ट कैसे बनता है और पेरेंटिंग का बहुत ज़्यादा रोल है इसमें, unconditional positive regard, non judgmental, ठीक है, and self acceptance, congruency, ideal self real self में कॉन्ग्रुएंसी, ठीक है। प्रीपोजिशन इन्हें बहुत सारे दिए हैं, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन हो सकता है अगर जो psychology वाले देख रहे हैं अगर उनके में प्रीपोजिशंस या कुछ शॉर्ट आंसर टाइप आए तो वो नोट्स हैं यहाँ पे, आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या टेलीग्राम Telegram group का लिंक हमारे जो है, हमारे जो ग्रुप है उसका मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में भी डाल देती हूँ और कमेंट में भी डाल देती हूँ, पिन कर देती हूँ, ठीक है। सो आप वहाँ से ज्वाइन कर सकते हैं और वहाँ पे आपको ये नोट्स अवेलेबल हो जाएंगे, ठीक है। फिर हमने पढ़ा था एम्पैथी के बारे में, ठीक है। एम्पैथी क्या होती है, एम्पैथी सिंपैथी में मैंने आपको डिफ्रेंशिएट करवाया था। एंड लास्ट है फुली फंक्शनिंग पर्सन क्या होता है, कैसा होता है, राइट। तो ये है हमारा Carl Rogers के थोड़ा सा बारे में, ठीक है। इलिनॉइस में पैदा हुए एंड कैलिफोर्निया में इनकी डेथ हुई। ये इलेक्टेड बाय APA भी है, ठीक है। इन्होंने क्लाइंट सेंटर्ड या नॉन डायरेक्टिव थेरेपी दी है और इनके ये कुछ छः कॉन्ट्रीब्यूशन है, छः सात, ठीक है। अब जितना भी हमने पढ़ा उसके ऊपर थोड़ा सा इवेल्युएशन कर लेते हैं, ठीक है। जो कंडीशन ऑफ वर्थ की बात कर रहे हैं हम, ठीक है, तो ही highlighted the negative impact of the negative impact of conditions of worth and encourages us to focus on self acceptance, ठीक है। जितने भी नेगेटिव एस्पेक्ट है ना उनको हटा के जो पॉजिटिव एस्पेक्ट है, मतलब जैसे भी हम हैं, सेल्फ एक्सेप्टेंस पे इन्होंने ज़्यादा गौर फरमाया है। यूपीआर मैंने बोला ही है कि सेल्फ एक्सेप्टेंस को फॉस्टर करता है और हेल्दी रिलेशनशिप बिल्ड करता है, खुद के साथ भी दूसरों के साथ भी, राइट। क्योंकि नॉन जजमेंटल है तो कोई भी इंसान है वो अपने पॉजिटिव नेगेटिव फीलिंग खुल के बताएगा, खुल के एक्सप्रेस करेगा, क्योंकि वो उसको पता है कि वो जज नहीं हो रहा है, ठीक है, और वो कैसा भी उसको एक्सेप्ट कर लिया जाएगा बाय द सोसाइटी और the near dear ones. Practical application challenges है कि ये थोड़ा मुश्किल है, ठीक है। क्यों मुश्किल है? क्योंकि हम इतना ज़्यादा अगर किसी को सेल्फ एक्सेप्टेंस दिलवा रहे हैं, एक्सेप्टेंस खुद के में दिलवा रहे हैं, तो वो सही नहीं है। क्या पता कोई कल मर्डर करके आया हो, उसके बाद भी हम बोल रहे हैं कि नहीं नहीं कोई बात नहीं, ठीक है, it is funny but it is serious, ठीक है, कि नहीं नहीं कोई बात नहीं, जैसे भी हम तुमको क्या बोलते हैं एक्सेप्ट कर रहे हैं, तो हर बार ये ज़रूरी नहीं है ना, इम्पॉसिबल है ये तो, कि हम बिल्कुल ही बहुत ज़्यादा प्यार और उससे बात कर रहे हैं, एक्सेप्टेंस आपको दे रहे हैं, आप जैसे हो आपको स्वीकार कर रहे हैं, लेकिन हम आप जो भी गलत कर रहे हो हम उसको टोक नहीं रहे हैं, उसको हम बोल नहीं रहे हैं आपको, ठीक है। सो अप्लाइंग यूपीआर मतलब unconditional positive regard and suspending judgement completely and only offering UPR Unconditional acceptance is not always good and easy. Applying UPR in the real life relationship can be challenging. Limitations देखें तो जो Carl Rogers का कॉन्सेप्ट है वो सीधी सी बात है, वो हर चीज़ पे अप्लाई नहीं होता है, क्योंकि उन्होंने बहुत ही ज़्यादा फोकस कर दिया सेल्फ एक्चुअलाइजेशन और सेल्फ पे, सेल्फ कॉन्सेप्ट पे, तो ये अदर ह्यूमन जो बिहेवियर है और वेलबींग है उसके ऊपर ज़्यादा ध्यान नहीं दिया, तो ये यहाँ पे लैक करता है। ठीक है, तो ये था हमारा Carl Rogers के बारे में, उनके हम Humanistic Perspective देखे क्या होता है, फिर Carl Rogers के बारे में थोड़ा सा पढ़ा, उनकी theories के बारे में देखा, और फिर जो भी हमने पढ़ा उनके उसके ऊपर हम लिमिटेशन कह सकते हैं, criticism कह सकते हैं, या इवैल्यूएशन हमने किया। ठीक है, so thank you so much for watching. Next video बहुत ही जल्दी आ रहा है इसके तुरंत बाद, जिसमें हम Humanistic Perspective में ही अब्राहम मैस्लो को अच्छे से पढ़ेंगे और वो लेक्चर बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, उसमें भी ये सेम चीज़ें फॉलो होंगी। इंट्रो उनके बारे में, ह्यूमनिस्ट Perspective क्या होता है, उनका पूरी theories and evaluation, limitation, criticism. ठीक है, so thank you so much for watching and please comment, like और प्लीज़ बताइए कमेंट सेक्शन में कि आपको कैसा लगा। स्वस्थ रहिए, सुखी रहिए, पढ़ते रहिए। Thank you so much.